जय हिंद, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में। इस वीडियो में मैं पेंशनर्स, family pensioner तथा एम्प्लॉयज के लिए बहुत बड़ी जानकारी और अपडेट लेकर आया हूं। विशेषकर pensioner तथा फैमिली पेंशनर्स के लिए यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। pensioner तथा फैमिली पेंशनर्स को fourth pay commission, fifth pay commission, sixth pay commission और 7th पे कमीशन में कितनी pension बनी है, इस, इसके अलावा सेवेंथ सीपीसी में नोशनल पे आने के बाद जो 2016 में आई थी, उसके बाद आपकी pension कितनी बढ़ी थी तथा कितनी बढ़ोतरी family pension में हुई, ये सारी बातें आपको दिखाऊंगा, सारी टेबल भी आपको दिखाऊंगा। बने रहे आप हमारे साथ हमारे वीडियो में। और ये भी बताऊंगा कि यदि pension revise होता है तो आपकी pension कितनी बनेगी। अब आते हैं pension टेबल पर। आपके सामने टेबल 7 का pension टेबल है। इसमें आपकी पे-, बेसिक pension 1 जनवरी 1986 से 31 दिसंबर 1995 तक, दूसरा है 1 जनवरी 1996 से 31 दिसंबर 2005 तक, तीसरा है 1 जनवरी 2006 से 31 दिसंबर 2015 तक तथा चौथा आपकी मिनिमम और मैक्सिमम pension कितनी हो सकती है वो नोशनल पे है, जो लगने के बाद जो 1 जनवरी 2016 के बाद आई थी नोशनल पे, जब नोशनल पे लागू हो जाएगा तो इसमें कितनी बढ़ोतरी हो जाएगी। बने रहे आप हमारे साथ हमारे चैनल में। यदि फर्स्ट टाइम है तो इसे सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन की घंटी को दबा दें। आप जानेंगे कि आपकी pension या family pension revise होने के बाद कितनी होगी। जैसे कि 1 जनवरी 1986 से इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में जो रिटायर हुए हैं उनकी बेसिक pension तेईस सौ पचहत्तर रुपये होगी। वहीं जो उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ छियानवे से 2005 के बीच रिटायर हुए थे उनकी बेसिक pension चौहत्तर हज़ार पचास रुपये होगी। अब जो 2006 से 2015 के बीच रिटायर हुए थे उनको अठारह हज़ार चार सौ साठ रुपये बेसिक pension के रूप में मिलेगी। यदि नो पे रेंज की पर विचार किया जाए तो 1 जनवरी 2006 से 31 दिसंबर 2015 के बीच मिनिमम की बात करें तो सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये आपको मिलने वाली है और मैक्सिमम उनको अठारह हज़ार नौ सौ बीस रुपये मिल सकता है। और यदि उस पर नोशनल पे ऐड कर दिया जाए तो चौहत्तर हज़ार छः सौ रुपये आप उनको फुल pension मिलेगी। अब हम यदि रिवाइज pension या family pension की बात करें तो 1 जन-, जनवरी 2016 के हिसाब से उनकी pension और family pension तेईस हज़ार आठ सौ रुपये उनको मिलेगी। एक्यूरेट जानकारी थी टेबल के साथ हमने आपको बता दी। ये जानकर आपको जरूर खुश-, खुशी मिली होगी, अच्छा लगा होगा कि रिवाइज pension आपकी कितनी आने वाली है, क्योंकि आप सबका अधिकार है उस पर आप आशा लगाए हैं, इसलिए हमने आपको बताया।